Hello friends, welcome to my channel Honey's beauty and health. As you know, मैं हूं हनी। आज के वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, बहुत सारे व्यूअर्स मुझे रिक्वेस्ट किया है, तो आपके रिक्वेस्ट के बिना आज मैं आपको बताने वाली हूँ बालों को लंबाई बढ़ाने का और साथ ही विंटर का मौसम, सर्दी का मौसम में बाल बहुत झड़ता है और साथ ही बाल भी बहुत ड्राई हो जाता है, तो उस सब के लिए एक बेस्ट सोल्यूशन आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सो चलो देखते हैं फ्रेंड्स इस वीडियो को। और हाँ, इस वीडियो को देखने के पहले अभी तक कोई चैनल में नया है तो please subscribe my channel Honey's beauty and health, ताकि साइड पे घंटी दबाने से मेरे लेटेस्ट अपडेट्स आप मिस ना करते हो। सो चलो देखते हैं फ्रेंड्स इस वीडियो को। अभी इस रेमेडी के लिए आपको चाहिए स्पिनच, इसको पालक कहते हैं। स्पिनच लीव्स को आप फ्रेशली धोना चाहिए। दो के मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ दो लीव्स। यहाँ पे स्पिनच लीव्स को 3 से 4 स्पिनच लीव्स को लेके इसको नीटली वॉश करना है। वॉश करके ग्राइंडर में डाल के इसका पेस्ट बना लीजिए। मैं ऑलरेडी इस स्पिनच लीव्स का, पालक लीव्स का पेस्ट बना चुकी हूँ। याद रखिए, आप इस पेस्ट को पानी डाल के मिक्स नहीं करना है, नॉर्मली मिक्स कर लेने से ये पेस्ट जैसा इस तरह हो जाता है। अभी इसको मैं पेस्ट कर चुकी हूँ। अभी इसको मैं एक बॉल में ले रही हूँ। अभी इस बॉल में स्पिनच पैक डाल रही हूँ। मैं इस पेस्ट को कम्प्लीटली इस बॉल में डाल चुकी हूँ। मैं इसमें खाली स्पिनच पालक का पत्तों को पेस्ट बना के इसमें डाल चुकी हूँ। इसके अलावा मैं इसमें कुछ भी कर चुकी हूँ। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ नारियल की तेल। नारियल की तेल अपना बालों का लंबाई बढ़ा देती है, साथ ही बालों को विंटर का मौसम, सर्दी का मौसम में नॉरिश करती है। मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ नारियल की तेल। इसमें नारियल के तेल में 4 चम्मच ऐड कर रही हूँ। ऐड करके इसको दो चीज़ को अच्छे से मिला लेना चाहिए, जैसे कि ये नारियल के तेल और ये पालक का पेस्ट दो इक्वल अमाउंट में मिक्स होना चाहिए, क्योंकि ये नारियल के तेल में भरपूर मात्रा में प्रोटीन्स, मिनरल्स पाया जाता है। ये अपना बालों को लंबाई बढ़ा देती है और साथ ही विंटर का मौसम में ये नारियल के तेल अपना ड्राई डैमेज्ड हेयर को सॉफ्ट बना देती है, साथ ही बालों को नॉरिश मॉइस्चराइज देके हेल्दी स्मूथ बना देती है सर्दी का मौसम में। और मैं पालक इसलिए ले रही हूँ कि पालक सर्दी का मौसम में बालों को नॉरिश करती हैं और इसके साथ ही साथ सर्दी का मौसम में बाल जल्दी से जल्दी सूख जाते हैं, तो इसके कारण अपना बाल हेयर फॉल के प्रॉब्लम ज़्यादा होना, साथ ही इचिंग इरिटेशन होके बालों को जड़ना रुकना ये पालक का पेस्ट बहुत कम करती है। तो इसलिए मैं इसका पालक का पत्ते से इस पैक बना चुकी हूँ। इसमें भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स पाया जाता है, मिनरल्स, विटामिन पाया जाता है। ये अपना बालों को लंबाई बढ़ा देती है, साथ ही अपना बालों का hair growth को भी बढ़ाने में बहुत मदद करती है। इसलिए मैं ये पालक पेस्ट ले चुकी हूँ। अब ये दो पालक और नारियल के तेल दो इक्वल अमाउंट में अच्छे से मिक्स हो गई है, आप देख सकती हो। अभी दो इक्वल अमाउंट में ऐसे अच्छे से मिक्स हो गई है। अभी सिंपल है, ये पैक बनाने में भी इजी है।
बहुत आसान है और इसका इफेक्टिव भी बहुत ज़्यादा है। अभी ये तैयार हो गया कम्प्लीटली। तो इस पैक को अपना बालों को लगा लेना है। शैम्पू करने के पहले बालों को लगा के आधा घंटे से मिनिमम 1 घंटे तक रखना है। के बाद अपना बालों को शैम्पू से किसी भी अपना पसंद की रेगुलर शैम्पू से हेयर वॉश करना चाहिए। ऐसा आप हफ्ते में इस पैक को 2 बार करने से अपना बाल जल्दी से जल्दी बढ़ा देती है। ऐसा आप 1 महीने तक ट्राई करके देखिए, अपना बालों को डिफरेंस आप देख सकते हो। साथ ही अपना बाल कितना स्मूथ सॉफ्ट बना के और अपना बालों को कंडीशनर मॉइस्चराइजिंग ज़रूरत होती है तो इस कंडीशनर मॉइस्चराइजिंग ये पालक आपको करती है। तो इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स प्रोटीन्स है, तो इसकी वजह से ये पैक बहुत इफेक्टिव है बालों को लंबाई बढ़ाने का और साथ ही डैमेज हेयर को रिपेयर करने में भी ये बहुत इफेक्टिव नुस्खा है। तो इसको मेल, फीमेल, चिल्ड्रंस, टीनेजर्स कोई भी लगा सकते हो, इसकी वजह से प्रॉब्लम नहीं है, साइड इफेक्ट्स नहीं है, कुछ भी नुकसान नहीं होती है, क्योंकि ये 100% नेचुरल है, 100% घरेलू नुस्खा है, इसमें कोई केमिकल्स नहीं है, आप फ्रीली यूज़ कर सकते हो। ये है आज की मेरी सिंपल नुस्खा। इस नुस्खा को आप ट्राई करके ज़रूर कीजिए, रिजल्ट आपको बहुत अच्छी मिलती है।
सो फ्रेंड्स, आप ये वीडियो देखिए ना, तो आप इस प्रोसेस को घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। सिर्फ 2 हफ्ते में अपना बालों का लंबाई आप बढ़ा सकती हो, साथ ही हेयर फॉल का प्रॉब्लम को, ड्राई डैमेज्ड हेयर को ये नुस्खा रिपेयर करके साथ ही हेल्दी, स्मूथ, स्ट्रॉन्गर बना देती हैं। अगर आपको मेरी इस वीडियो अच्छा लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। इस वीडियो का कोई भी कमेंट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करने से मैं इसका आंसर ज़रूर दूँगी। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।